Hello everyone, welcome to Eklavya study point and I am Sachin. आज की इस वीडियो में आप सभी को मैं क्लास 11th की political science से जो आपका चैप्टर नंबर 4 है Executive, इसकी इजी एक्सप्लेनेशन करवाने वाला हूं और आपको इसके फ्री पीडीएफ notes भी प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप इंस्टाग्राम पे मैसेज करके पूछ सकते हैं, यूज़र नेम आप सभी के सामने दिया हुआ है। और अगर आपको हमारे फ्री notes डाउनलोड करने हैं जो कि टेलीग्राम पे अवेलेबल हैं तो उसके लिए आप हमारा चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, क्लास 11 ESP, ये आपको सर्च मारना है। यहाँ पे आपको जितनी भी पीडीएफ्स हैं वो टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। सो, आज का हमारा पहला टॉपिक है what is executive. Executive होता क्या है? तो Executive क्या है कि ये गवर्नमेंट की वो ब्रांच होती है जो कि रिस्पॉन्सिबल होती है for the implementation and enforcing laws. जो भी हमारा जो देश है उसमें जब कानून बनते हैं तो उसको इम्प्लीमेंट करने का काम और उनको इन्फोर्स करने का काम जो होता है वो हमारा Executive का होता है। जैसा कि मैंने आपको पिछले चैप्टर में बताया था, जो हमारी गवर्नमेंट होती है उसके थ्री पार्ट्स होते हैं। एक होता है लेजिस्लेटिव, जहां पे लॉज को बनाया जाता है। एक होता है जुडिशियरी, जहां पे ये देखा जाता है कि अगर कोई लॉज को वॉयलेट करता है तो उसको सज़ा क्या देनी है। और एक होता है Executive, जो कि लॉज को इम्प्लीमेंट और इन्फोर्स करने का काम करती है। सो, आज हम पढ़ेंगे Executive के बारे में, ठीक है। तो अब हम अपने चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं। I hope आपको यहाँ तक क्लियर होगा कि ये जो गवर्नमेंट का पार्ट होता है Executive, ये लॉज को इन्फोर्स करने का काम करता है और इम्प्लीमेंट करने का काम करता है। सो, देखते हैं जो Executive होती है उसमें हमारे नेता होते हैं सारे, मतलब मेन मेन जो नेता होते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने लिखा भी है the president of India, prime minister of India और गवर्नर ऑफ इंडिया, हर स्टेट के गवर्नर्स भी होते हैं। ये सारे मिलकर प्लस इसके अलावा ऑफिसर्स भी शामिल होते हैं Executive में। याद रखना, जिनको आप आईएएस ऑफिसर कहते हो, आईपीएस ऑफिसर कहते हो, ये लोग जो होते हैं ये भी Executive का पार्ट होते हैं, ठीक है। सो, आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। और जो एजेंसीज होती है हमारी, पुलिस एजेंसी हो गई या फिर जितनी भी जो एजेंसीज होती हैं वो भी इसी का पार्ट है। अब मैं आपको बताता हूँ कि कितने टाइप के एग्जीक्यूटिव्स होते हैं पूरे दुनिया में। सो, एक होता है presidential system, एक होता है semi presidential system और एक होता है parliamentary system. Presidential system और सेमी प्रेसिडेंशियल में क्या डिफरेंस है ये मैं आपको आगे बताऊंगा। हमारे देश में parliamentary system चलता है, आपको पता है ना, हमारे देश में पार्लियामेंट है, लोकसभा राज्यसभा हमारे यहाँ पे, ठीक है, टू हाउसेस होते हैं। लेकिन कुछ देशों में क्या होता है ना, जैसे कि नाम से आपको पता चल रहा होगा presidential system, वहाँ प्रेसिडेंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। For example United States of America, यहाँ पे presidential system चलता है और जो प्रेसिडेंट होता है वो हेड ऑफ स्टेट होता है और गवर्नमेंट का भी हेड होता है, यानी कि मेन पावर है जो है प्रेसिडेंट के हाथ में होती है। President is very powerful, okay. और ये कंट्रीज के एग्जाम्पल हैं यूएसए और ब्राज़ील। ओके, सो यहाँ से आपको सिंपली दो तीन पॉइंट समझ में आ गए होंगे कि प्रेसिडेंशियल में क्या होता है। अब आता है semi presidential system. इसमें क्या होता है कि इसमें presidential system और parliamentary system के मिक्स फीचर्स पाए जाते हैं, यानी कि थोड़े फीचर्स तो प्रेसिडेंशियल वाले भी होंगे और थोड़े-थोड़े पार्लियामेंट्री वाले भी होंगे, क्योंकि इसमें प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर दोनों के पास में कुछ पावर होती है। ठीक है, कुछ पावर प्रेसिडेंट भी रखता है और प्राइम मिनिस्टर भी रखता है। ऐसा नहीं है कि सारी की सारी पावर प्रेसिडेंट के पास है और प्राइम मिनिस्टर के पास कुछ भी नहीं है। No, this is not like this. So इसमें क्या है, पीएम और प्रेसिडेंट दोनों ही सिग्निफिकेंट पावर्स रखते हैं। ठीक है, so the president is usually the head of state. जो फॉर एग्जांपल रशिया है, रशिया का हेड ऑफ स्टेट कौन है? Vladimir Putin. So we can say that in the semi presidential system of government usually the head of state is the president while the prime minister is head of government. अगर आपसे कोई पूछे गवर्नमेंट का हेड कौन होता है, so you can say that prime minister. और कोई पूछे अगर जो हेड ऑफ स्टेट कौन होता है, हेड ऑफ नेशन कौन होता है, वो इसमें प्रेसिडेंट होता है। सो कंट्रीज है इसमें रशिया और श्रीलंका। ठीक है, रशिया का नाम आप सभी ने सुना होगा, व्लादिमीर पुतिन वहां के president. Now we can talk about, uh, the parliamentary system which is followed in India. So इसमें prime minister head of the government होता है, गवर्नमेंट के सारे डिसीजंस प्राइम मिनिस्टर लेता है, सारी जो मेन मेन पावर होती हैं वो प्राइम मिनिस्टर के पास होती हैं। और most parliamentary systems have a president as monarch who is the nominal head of state. और जिस भी देश में parliamentary system चलता है उसमें एक प्रेसिडेंट जरूर होता है नाम का, या कोई मोनार्क या कोई राजा रानी भी जरूर होता है। जैसे आपने सुना होगा यूनाइटेड किंगडम में पहले क्वीन एलिजाबेथ थी, है ना, और वहां का पीएम जो है वो पावरफुल होता था, क्वीन भी होती थी नाम की। ऐसा ही हमारे इंडिया में क्या है, प्राइम मिनिस्टर होता है और जो प्रेसिडेंट है वो नॉमिनल नाम का होता है। सो दो एग्जाम्पल में आप इंडिया और यूके दे सकते हो। ठीक है, so prime minister is more powerful in the parliamentary system of government. अब हम देखेंगे कि पार्लियामेंट्री Executive इन इंडिया या parliamentary system in India. So जब हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया जा रहा था तो जितने भी लीडर्स थे उनकी यही एक्सपेक्टेशंस थी कि भाई गवर्नमेंट जो है ना ये इंश्योर करना चाहते थे कि the government would be sensitive to public expectation, जो लोगों की इच्छाएं हैं, आकांक्षाएं हैं, एक्सपेक्टेशंस हैं, गवर्नमेंट उस पर खरी उतरे, and would be responsible and accountable. और जो गवर्नमेंट है वो रिस्पॉन्सिबल होनी चाहिए, उस पर आप क्वेश्चन मार्क लगा पाओ अगर वो कोई भी काम कर रही है। सो ये तो सिर्फ parliamentary system में हो सकता है, क्योंकि पार्लियामेंट क्या होता है, वहां पे असेंबली होती है, ठीक है, पार्लियामेंट में आपको डिबेट्स देखने को मिलती है, पार्लियामेंट में क्वेश्चनिंग होती है, क्वेश्चंस किए जाते हैं लीडर से। सो ये जो अकाउंटेबिलिटी और जो रिस्पॉन्सिबिलिटी और ये जो बातें होती है ना, ये सिर्फ पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में ही आप ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हो। That's why हमने चूज़ किया parliamentary system को।
सो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो अडॉप्ट करता है the parliamentary system of executive for the government at the national and state levels. State level में भी आपकी जो है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज होती हैं, ठीक है, जिसको हिंदी में विधानसभा कहा जाता है, और नेशनल लेवल पर भी जो है हमारी लोकसभा होती है, ठीक है। So we can say that national level हो या स्टेट लेवल हो, हम parliamentary system ही फॉलो करते हैं। और there is a president who is the formal head of the state. हमारे इंडिया का जो हेड ऑफ स्टेट होता है नाम का होता है, असली पावर जो है वो पीएम के पास होती है, प्रेसिडेंट केवल नाम का होता है, याद रखना। प्राइम मिनिस्टर और जो उसकी मिनिस्टर्स की काउंसिल होती है, अब आप सोचोगे मिनिस्टर की काउंसिल क्या है, तो इसमें कुछ मेन मेन ना मिनिस्टर्स होते हैं जो इंपॉर्टेंट, फाइनेंस मिनिस्टर है, ठीक है, चाहे उसके अंदर आपका फॉरेन मिनिस्टर्स है, फॉरेन अफेयर्स मिनिस्टर है, जो जितने भी मतलब होम मिनिस्टर है, मेन मेन जो मिनिस्टर्स होंगे उनकी एक काउंसिल होती है, उनका एक ग्रुप होता है, और बीच में सेंटर में होता है प्राइम मिनिस्टर। सो इन्हीं के पास मेन पावर होती है, ठीक है, गवर्नमेंट को रन करने की। सो करेंटली अगर मैं आपको बताऊं, द्रौपदी मुर्मू जो कि आप देख पा रहे हैं प्रेसिडेंट हैं, और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं, ठीक है। सो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा, इंडिया के कंटेक्स्ट में हम बात कर रहे हैं। अब आपको मैं स्टेट का भी एग्जाम्पल एक दे देता हूँ। देखो स्टेट लेवल पे क्या होता है, गवर्नर होता है और एक चीफ मिनिस्टर होता है। गवर्नर जो है वो नॉमिनल हेड होता है स्टेट का, यानी कि नाम का होता है, और जो गवर्नमेंट का हेड होता है वो सीएम होता है। ओके, जो चीफ मिनिस्टर है उस पर मेन पावर होती है और जो उसकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होती है। समझ आ रहा है आपको? नेशनल लेवल पे जाओगे तो प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर आपको मिलेंगे, जिसमें प्रेसिडेंट नॉमिनल होता है और प्राइम मिनिस्टर के पास और उसकी काउंसिल के पास मेन पावर होती है। और वहीं जब आप स्टेट की बात करते हो तो हर स्टेट का एक गवर्नर होता है और उसके साथ में एक सीएम होता है, सीएम और उसके मिनिस्टर्स के पास मेन पावर होती है, ठीक है। सो ये आपका स्टेट और नेशनल लेवल पे मैंने आपको समझा दिया। अब हम बात करते हैं power and position of president. हमारे इंडिया में जब कोई प्रेसिडेंट बनता है तो उसके पास क्या पावर आती है वो हम देखेंगे। करेंटली हम ये वीडियो 2024 में बना रहे हैं, तो प्रेसिडेंट है द्रौपदी मुर्मू। तो द्रौपदी मुर्मू जी के पास क्या पावर्स हैं, आइए देखते हैं। Executive पावर्स ये होती हैं कि जो प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंटमेंट करने का जो काम होता है वो प्रेसिडेंट का ही होता है। ये समझ लो कि जब प्राइम मिनिस्टर को चुना जाता है, लोकसभा जो है, ठीक है, जो हमारी लोकसभा होती है, उसमें जिसको भी प्राइम प्राइम मिनिस्टर होता कौन है, जिस पार्टी को मेजोरिटी मिलती है, ठीक है, मेजोरिटी वाली जो पार्टी होती है उसका कोई एक लीडर बनेगा, ठीक है, उसको उसका आगे नाम दिया जाएगा कि हाँ भाई ये हमारा लीडर है और ये हमारा पीएम बनने के लिए कैंडिडेट है, फिर उसको अपॉइंट करता है प्रेसिडेंट, ठीक है। सो ये पावर हो गई। इसके अलावा प्रेसिडेंट कुछ और अपॉइंटमेंट्स भी करता है, जैसे कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो होगा हमारा, उसकी अपॉइंटमेंट भी प्रेसिडेंट ही करेगा। जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस होते हैं, हाई कोर्ट के जजेस होते हैं, उनकी भी अपॉइंटमेंट करने की पावर होती है। इसके अलावा अगर लोकसभा को बिल्कुल रोक देना है, उसका डिसोल्यूशन करना है। सो ये पावर भी प्रेसिडेंट के पास है। और पार्लियामेंट में अगर कोई स्पीच देनी है, कोई भाषण देना है, पार्लियामेंट को एड्रेस करना है, दोनों हाउसेज में, चाहे लोकसभा हो चाहे राज्यसभा हो, उसमें प्रेसिडेंट जाके अपनी बात रख सकता है, ठीक है, ये उसके पास पूरी पूरी पावर है। और ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर, देखो वैसे यूजुअली हमारे देश में जो लॉ बनता है उसका, उसकी मेन जो शुरुआत होती है वो लेजिस्ले जो आपकी लेजिस्लेचर होती है वहां से होती है। वो बिल बनता है, ठीक है, बिल बनने के बाद वो प्राइस प्रेसिडेंट उस पर साइन करता है, फिर वो लॉ बनता है ना, फिर वो देश में लागू होता है। बट आपको पता है एक शॉर्टकट पावर होती है प्रेसिडेंट के पास, वो बिना किसी से पूछे कुछ भी लॉ भी बना सकता है, ऑर्डिनेंस निकाल सकता है, और वो बिल्कुल सेम पावर होती है जितनी एक लॉ में पावर होती है उतनी ही पावर एक प्रेसिडेंट के ऑर्डिनेंस में भी होती है। इसके अलावा जितने भी बिल आते हैं प्रेसिडेंट के पास, वो जब तक साइन नहीं करेगा जब तक कोई लॉ नहीं बन सकता देश में। अगर हमारे इंडिया में कोई भी कानून बनाना है तो उसके लिए प्रेसिडेंट का साइन होना, ठीक है, और उसका अप्रूवल बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो ये कुछ पावर है। आ, कुछ इमरजेंसी सिचुएशन में भी पावर होती है प्रेसिडेंट के पास। मान लो नेशनल इमरजेंसी अगर आ जाती है, so the president can declare a state of emergency in the country in case of a threat to the security of India. अगर हमारे इंडिया के ऊपर कोई भी खतरा है सुरक्षा का, सिक्योरिटी का, किसी ने हम पे अटैक कर दिया है, सो उस केस में प्रेसिडेंट पूरे देश में डिक्लेयर कर सकता है इमरजेंसी और सभी चीजों को रोक दिया जाएगा। ये खासकर वॉर के समय हो सकता है, किसी ने बाहर से आप पे अटैक कर दिया है उस समय हो सकता है। इसके अलावा ये तो नेशनल इमरजेंसी की बात हो गई, ठीक है, पूरे देश में ही इमरजेंसी लगा दी। अब कभी-कभी क्या होता है, कोई स्टेट है, फॉर एग्जांपल अगर वेस्ट बंगाल है और वेस्ट बंगाल में सही से कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग गवर्नमेंट काम नहीं कर पा रही है, बहुत ज़्यादा इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं और लॉ एंड ऑर्डर बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है, ऐसे में प्रेसिडेंट वहाँ पे अपना प्रेसिडेंट रूल लगा सकता है, इमरजेंसी लगा सकता है और सारी गवर्नमेंट जो है उस टाइम पे ख़त्म हो जाएगी, सिर्फ प्रेसिडेंट की चलेगी। सो ये हमारे प्रेसिडेंट की पावर्स थी जो मैंने आपको बता दी। अब हम बात करेंगे power and position of prime minister of India and the council of ministers. अब हम देखेंगे जो हमारे प्राइम मिनिस्टर होते हैं इंडिया में, उनके पास क्या पावर है और उनकी जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। हेड ऑफ गवर्नमेंट, जो प्राइम मिनिस्टर होता है वो गवर्नमेंट में सबसे ऊंची पोजीशन पे होता है, हेड होता है, ठीक है, और कैबिनेट का लीडर होता है। अब आप सोचोगे ये वर्ड कैबिनेट जो है इसका मतलब क्या होता है? कैबिनेट का मतलब यही होता है जो पीएम के साथ जितने भी मिनिस्टर्स होते हैं मेन मेन वाले, ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बताया था मिनिस्टर्स होते हैं, मेन मेन वाले, फाइनेंस मिनिस्टर हो गया, ठीक है, फॉरेन अफेयर्स के मिनिस्टर हो गए, इसके अलावा होम मिनिस्टर हो गए या फिर डिफेंस मिनिस्टर हो गए, ये सारे जो मेन मेन मिनिस्ट्रीज होती हैं, इनके जो मेन मिनिस्टर होते हैं, ये मिलकर एक कैबिनेट बनाते हैं और यही कैबिनेट के लीडर्स होते हैं और इनका मेन जो सबसे हेड होता है कैबिनेट का वो हमारा प्राइम मिनिस्टर होता है, ठीक है। सो ये मिलकर मीटिंग करते हैं देश के लिए। फॉरेन अफेयर्स, किसी भी बाहर के देश के साथ कैसे रिलेशन रखने हैं ये हमारा प्राइम मिनिस्टर ही डिसाइड करता है, क्योंकि कुछ आपने प्राइम मिनिस्टर ऐसे देखे होंगे जो पाकिस्तान के साथ दोस्ती करने की बात करते थे, कुछ प्राइम मिनिस्टर आपने ऐसे भी देखे होंगे जो पाकिस्तान को घर में घुस के भी मारते हैं। तो ये डिफरेंस होता है आइडियोलॉजी का, जिस आइडियोलॉजी का प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर होता है वही आइडियोलॉजी वहाँ पे उसकी फॉरेन पॉलिसी में भी देखने को मिलती है कि कौन सा प्राइम मिनिस्टर चाइना से दोस्ती रखता है और कौन सा प्राइम मिनिस्टर चाइना को सबक सिखा सकता है। सो ये फॉरेन अफेयर का जितना भी जिम्मा है, इंटरनेशनल लेवल पर भारत की पहचान कैसी बनानी है, वो भी हमारे प्राइम मिनिस्टर ही देखते हैं। आपने देखा होगा जितने भी समिट्स होती हैं, जी ट्वेंटी हो गया या कोई और समिट होती है तो उसके लिए मोदी जी जाते हैं, फिलहाल वो है प्राइम मिनिस्टर तो उन्हीं का नाम लिया जाएगा, तो वो जाते हैं, अपने भारत को रिप्रेजेंट करते हैं इंटरनेशनल लेवल पर। तो ये सारा काम प्राइम मिनिस्टर का ही होता है, ठीक है। सो ये सारी बातें थी प्राइम मिनिस्टर के बारे में। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं हम। कुछ इमरजेंसी पावर प्राइम मिनिस्टर को भी दी गई हैं। इन केस ऑफ इमरजेंसी, अगर इमरजेंसी लगती है नेशनल लेवल पर, so prime minister can advise the president to declare a state of emergency और president's rule in a state where the constitutional machinery has broken down. अब प्रेसिडेंट जब इमरजेंसी अनाउंस करेगा, जब उसको प्राइम मिनिस्टर एडवाइस करते हैं, प्राइम मिनिस्टर ने अगर एडवाइस दी है कि प्रेसिडेंट जी हमारे देश पर खतरा है, आप इमरजेंसी डिक्लेयर कर दो, सो उसकी एडवाइस पर ही प्रेसिडेंट जो है वो डिक्लेयर करेगा। अगर प्राइम मिनिस्टर को लगता है कि प्रेसिडेंट जी वेस्ट बंगाल या फिर उत्तर प्रदेश या फिर एमपी या केरला किसी भी स्टेट में वहाँ की गवर्नमेंट अच्छे से काम नहीं कर रही है, सो आप वहाँ पे स्टेट ऑफ इमरजेंसी डिक्लेयर कर दीजिए, सो उसकी एडवाइस पर वो इमरजेंसी डिक्लेयर हो जाएगी। सो ये इमरजेंसी पावर हो गई। फिर आता है लेजिस्लेटिव रोल क्या होता है भाई प्राइम मिनिस्टर का। सो प्राइम मिनिस्टर जो है हमारे पार्लियामेंट में लोकसभा के अंदर आपने देखा होगा अक्सर अपनी बातें रख सकता है। बिल जो आते हैं, लॉ से पहले बिल होता है, वो मैं आपको बार बार बता चुका हूँ। कोई भी कानून बनने से पहले, लॉ बनने से पहले वो एक बिल होता है, एक डॉक्यूमेंट होता है जिसको पढ़ा जाएगा और उसको पूरे मतलब पार्लियामेंट में डिस्कस किया जाएगा। सो वो डिस्कस करना, बिल्स को इंट्रोड्यूस करना और जितनी भी प्रोसीडिंग्स होती हैं उसमें पार्ट लेना, ये इनका एक राइट है, एक पावर है। कोऑर्डिनेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। देखो प्राइम मिनिस्टर जो है वो बाकी की जितनी भी मिनिस्ट्रीज होती हैं उनके साथ कोऑर्डिनेट करता है, जितने भी बाकी के गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स होते हैं, ठीक है, जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज होती हैं अलग अलग डिपार्टमेंट जो चला रखा है उससे बात करेगा प्रेसिडेंट, ओ सॉरी जो हमारा प्राइम मिनिस्टर है वो बात करेगा।
ठीक है, जितनी भी मिनिस्ट्रीज होंगी उनसे जो है हमारे प्राइम मिनिस्टर बात करेंगे, पूछेंगे कि भाई क्या चल रहा है, कैसे है। कोऑर्डिनेशन का काम भी प्राइम मिनिस्टर का ही होता है यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं। अगर मान लो देश के ऊपर कोई खतरा आ गया, क्राइसिस, तो ऐसे में सभी देश जो मतलब देश के जितने भी सिटीजन्स हैं वो प्राइम मिनिस्टर की तरफ ही देखते हैं, चाहे नेचुरल डिजास्टर हो, जैसे अभी कोविड नाइन्टीन, ठीक है, कोविड नाइन्टीन आया था तो हम सारे टीवी से चिपके रहते थे कि भाई पीएम मोदी क्या बताने वाले हैं ऐसा। सो हर देशवासी जो है सिक्योरिटी थ्रेट हो या मान लो कोई कोविड जैसा खतरा हो, सो प्राइम मिनिस्टर के ऊपर ही सभी लोग नज़र रखते हैं। इसके अलावा प्रेसिडेंट का सबसे बड़ा एडवाइज़र हमारे देश में प्राइम मिनिस्टर ही होता है। प्रेसिडेंट जिसकी एडवाइस पर काम करता है ना, वो प्राइम मिनिस्टर ही होता है। चाहे वो अपॉइंटमेंट के दौरान एडवाइस देना हो कि भाई कौन से जज को अपॉइंट करना है, किसकी जो है माफ़ी देनी है। आपको मैंने एक बात बताई होगी कि प्रेसिडेंट के पास एक ऐसी पावर होती है कि अगर मान लो सुप्रीम कोर्ट ने किसी को फांसी की सज़ा दी है तो प्रेसिडेंट उसको भी माफ़ कर सकता है। सो अगर इतनी बड़ी पावर है तो ऐसे में अगर प्राइम मिनिस्टर उसको एडवाइस कर सकता है कि भाई इसकी आप जो है सज़ा माफ़ करवा दो या कुछ ऐसा हो सके, सो ये भी एक पावर है। Now we talk about the council of minister. Council of minister क्या है? इसमें प्राइम मिनिस्टर होगा और उसके बाकी के मिनिस्टर्स होंगे, ठीक है, जो मेन मेन वाले होंगे, ये मिलकर एक काउंसिल बनाएंगे, जो कि आप देखोगे प्राइम मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबल होता है इसको लीड करने के लिए। जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होती है उसका लीडर प्राइम मिनिस्टर ही होता है, जो पॉलिसीज बनाते हैं मिलकर और इम्पोर्टेंट बड़े-बड़े डिसीजन लेते हैं कंट्री के लिए, ठीक है। सो देखो, ये मान लो पीछे आपको दिख रहा होगा, ये नरेंद्र मोदी जी हैं, उनके सामने सारे मिनिस्टर्स बैठे हैं, राजनाथ सिंह जी हैं, अमित शाह जी हैं, निर्मला निर्मला सीतारमन जी हैं, बहुत सारे आपको दिख रहे होंगे पीछे, ये मिनिस्टर्स हैं, इनकी काउंसिल है। अब मान लो कोई इंपॉर्टेंट डिस्कशन चल रहा होगा तो ये एक मीटिंग होती है, आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब देखो, the council comes into existence only after the prime minister has taken the oath of office. एक मिनिस्टर की काउंसिल जब ही बनती है जब कोई प्राइम मिनिस्टर की शपथ लेता है, ओथ लेता है। आपने देखा होगा ना, एक शपथ होती है कि मैं नरेंद्र मोदी ये शपथ लेता हूं, तो जब वो शपथ हो जाती है उसके बाद ही मिनिस्टर्स की काउंसिल बनती है, उससे पहले कभी भी नहीं बनती। और द डेथ और resignation of the prime minister automatically brings about the dissolution of the council of ministers, but the demise, dismissal or, or resignation of a minister only creates a ministerial vacancy. इसका मतलब है अगर कोई पीएम मर गया या मान लो किसी पीएम ने रिजाइन दे दिया, सो उसकी जो काउंसिल होगी वो डिसॉल्व हो जाती है। लेकिन अगर कोई मिनिस्टर मर जाता है या रिजाइन देता है तो पूरी काउंसिल नहीं डिसॉल्व होती, बस उसकी मिनिस्टर वाली पोस्ट जो है वो वैकेंट हो जाती है, ठीक है। ये आपको मैंने बता दिया। आगे बढ़ें, The council of minister is collectively accountable to the Lok Sabha. अब लोकसभा क्या हमारी असेंबली है, वहाँ पे क्वेश्चन होते हैं भाई, आपने अगर गवर्नमेंट ने कोई कदम उठाया है तो वहाँ पे अपोजिशन वाले बैठे होंगे आपसे पूछने के लिए कि भाई मोदी जी ने कुछ किया है तो राहुल गांधी सामने खड़ा होगा, वहाँ पे पूछेगा। सो जितने भी ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हैं ये वहाँ पे आंसर देंगे उनकी बात का, ये ऐसा नहीं है कुछ भी करते रहेंगे, आपको आंसर देना होगा। Ministers are accountable to parliament, ठीक है, पार्लियामेंट को अकाउंटेबल है, पार्लियामेंट को जवाब देना पड़ेगा अगर आपने कोई भी काम किया है, और आंसरेबल भी हैं, आपको जवाबदेह बनना पड़ता है जब आप एक मिनिस्टर बनते हो, आप एक एमपी बनते हो, ठीक है, या आप पीएम बनते हो, पीएम से भी सवाल किया जाता है लोकसभा में, ठीक है। सो ये सारी बातें हैं। अब हम बात करेंगे, ये तो हो गया ऐसी ब्यूरोक्रे मतलब ऐसी Executive थी जो चेंज होती रहती है, हर पाँच साल में आपकी गवर्नमेंट आती है जाती है। लेकिन एक Executive ऐसी होती है जो कभी चेंज नहीं होती, ये परमानेंट रहती है, इसका इलेक्शन वोटिंग से कोई लेना देना नहीं है। ये Executive होती है जो हमारी एजेंसीज होती हैं, जो हमारी ऑल इंडिया सर्विसेज होती हैं, ठीक है, जो हमारी ब्यूरोक्रेसी होती है। और इसके अंदर क्या है कि आपके आईएएस ऑफिसर, आईपीएस ऑफिसर, हर स्टेट के कुछ ऑफिसर्स वो आ जाते हैं। सो जो हमारी इंडियन ब्यूरोक्रेसी है उसमें ऑल इंडिया सर्विसेज आती हैं, जहाँ पे पूरे पैन इंडिया लेवल पर आपको कहीं पे भी पोस्टिंग मिल सकती है। स्टेट सर्विसेज आ जाती हैं जैसे यूपी पीसीएस, ठीक है, और आप देखोगे पीसीएस होते हैं ना जो मतलब स्टेट लेवल पे जो अधिकारी बनते हैं, और जो आईएएस होते हैं वो नेशनल लेवल पर अधिकारी बनते हैं। सो ये जो अधिकारी होते हैं, ऑफिसर्स या ऑफिशियल्स होते हैं ना, ये permanent executive में आते हैं, ठीक है, इनको कोई हटाता नहीं है, ऐसा इनका इलेक्शन वगैरह नहीं होता, ये अपनी काबिलियत के बदौलत आते हैं एग्जाम क्लियर करके। यूपीएससी का एग्जाम होता है, स्टेट पीसीएस का एग्जाम होता है। सो ये जो आईएएस ऑफिसर वगैरह बनते हैं, ऑल इंडिया सर्विसेज जो होती हैं, इसका exam union public service commission लेता है। यूपीएससी का काम होता है permanent executive के लिए ऑफिसर्स निकालना और रिक्रूटमेंट करना, ठीक है, for the government of India. और सिमिलरली जो पब्लिक सर्विस कमीशंस होती हैं स्टेट लेवल पर भी बनाई जाती हैं, हर स्टेट की भी अपनी एक मशीनरी होती है, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया। सो, हमारी जो सिविल सर्विसेज होती हैं इंडिया में, अगर आप उसको कैटेगरी वाइज देखोगे तो मैं आपको बता दूं, ऑल इंडिया सर्विसेज जिसमें आईएएस आता है, आईपीएस आता है, सेंट्रल लेवल की सर्विसेज होती हैं जिसमें आईएफएस आ जाता है, इंडियन फॉरेन सर्विस और Indian custom service. State level की सर्विसेज होती हैं जहां पे आपके स्टेट लेवल के ऑफिसर्स होते हैं, ठीक है, जो स्टेट पीसीएस का एग्जाम्स देके आते हैं। सो ये हमारी कैटेगरी हो गई सर्विसेज की, ठीक है। तो एक आईएएस ऑफिसर, आप सभी ने सुना होगा कि भाई कईयों का एम भी होगा हमें आगे चल के आईएएस ऑफिसर बनना है, यूपीएससी का एग्जाम देना है, सो वो यही होते हैं ऑफिसर्स, ठीक है।
और जो यूपीएससी जिसको सेलेक्ट करती है for Indian administrative service and Indian police service, ठीक है, इसका मतलब है आईएएस और आईपीएस जो बनता है वो हमारे देश की बैकबोन बनता है, क्योंकि एक बड़ा अधिकारी ही क्या करेगा, उसकी पोस्टिंग किसी डिस्ट्रिक्ट में होगी, एक जिले को सुधारेगा तो जिले जिले से ही, डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट से ही तो एक देश सुधरेगा। इसीलिए ये जो है ऑफिसर्स होते हैं, इनका काम होता है अपने अपने जिला को संभालना। जो ये आगे चलकर एसडीएम बनते हैं, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बनते हैं, तो ये सारे लोग क्या करते हैं, यही देश की बैकबोन होते हैं। जो कलेक्टर होता है एक डिस्ट्रिक्ट का, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट, आपने नाम सुना होगा ना भाई, कलेक्टर बनना है, मूवी में कभी सुना हो, ये तो कलेक्टर बन गया या फिर ये तो एसडीएम बन गया। सो ये क्या होता है कि एक डिस्ट्रिक्ट का एक कलेक्टर सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ऊपर का पोस्ट आप कह सकते हो मानी जाती है। और आप कह सकते हो कि एक कलेक्टर को आप एक आईएएस ऑफिसर भी मान सकते हो, क्योंकि एक आईएएस ऑफिसर ही कलेक्टर बनता है। सो ये हमारा Executive का चैप्टर था। I hope आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपना फीडबैक आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।